आज मैं आपके साथ तिल और गुड़ की एक बहुत ही आसान सी रेसिपी लेके आई हूँ, जिसे बनाना बहुत आसान है। इसमें हमें कोई चाशनी बनाने का झंझट नहीं रखना है। एकदम सॉफ्ट और मुंह में घुल जाने वाली हमारी ये मिठाई बनी है। घर में अगर बच्चे हैं या बड़े हैं वो भी इसे आसानी से खाएंगे। चलिए बनाते हैं। इसके लिए यहाँ मैंने एक कप तिल लिया है और साथ ही एक कप मैंने यहाँ गुड़ लिया है। थोड़ा सा हमें घी लगेगा और आधा चम्मच हमने इलायची पाउडर लिया है फ्लेवर के लिए। तिल और गुड़ की क्वांटिटी हमें समान रखनी है। तिल को मैंने अच्छे से एक बार साफ़ कर लिया है। यहाँ पे अब हम कढ़ाई में ये तिल डाल देंगे और तिल को हमें ड्राई रोस्ट करना है। तो इसमें हमें तीन से चार मिनट का समय लग जाएगा। फ्लेम हमें एकदम लो रखनी है और लो फ्लेम पे ही हमें तिल को भूनना है। धीरे धीरे आप देखेंगे कि तिल में से अच्छी सी खुशबू आने लग जाएगी और इनका हल्का कलर भी चेंज होने लग जाएगा। हमें इन्हें ज़्यादा नहीं भूनना है वरना ये कड़वे लगेंगे। तीन से चार मिनट हो गए हैं मुझे तिल को भुनते हुए। अभी आप देख सकते हैं इनका कलर भी चेंज हो गया है। हमें इतना ही इन्हें भूनना है, इससे ज़्यादा अगर हम भुनेंगे तो फिर इनका टेस्ट हमें कड़वा लगेगा। गैस का फ्लेम बंद करेंगे और इन्हें मैंने प्लेट में निकाल लिया है। अभी प्लेट में हम इसे अच्छे से फैला देते हैं जिससे कि ये पूरी तरह ठंडा हो जाए। उसके बाद ही हम इसे जार में डाल के ग्राइंड करेंगे। तब तक हम जिसमें बर्फ़ी जमाएंगे उसे भी सेट कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ ये केक टिन ही लिया है। आप बर्फ़ी जमाने वाली ट्रे या और भी कोई प्लेट में आप इसे जमा सकते हैं। बस उसे अच्छे से एक बार घी से ग्रीस कर लीजिए ताकि निकालने में आसानी हो जाए। तिल हमारे ठंडे हो गए हैं, इन्हें हम जार में डाल देते हैं। अगर आप गर्म तिल को पीस लेंगे तो फिर इनका ऑयल रिलीज़ हो जाएगा। हमें इसे दरदरा पीस के तैयार करना है। तो यहाँ आप देख सकते हैं मैंने इसे थर्टी सेकेंड्स के लिए चला लिया है और हमारे ये तिल एकदम दरदरे होकर रेडी हो गए हैं। इसी में हम एक कप गुड़ डाल देते हैं और इसे भी अब हम ग्राइंड कर लेते हैं। तो तिल और गुड़ दोनों को भी मैंने एक साथ ग्राइंड कर लिया है, आप देख सकते हैं। बिल्कुल हमें ये ऐसे ही चाहिए। चलिए अब हम बर्फ़ी बनाते हैं। अभी हम कढ़ाई में एक टेबलस्पून जितना घी डाल देंगे। आप घी की क्वांटिटी कम भी यहाँ ले सकते हैं। और इसमें अब हम हमारा गुड़ और तिल वाला मिक्सचर जो हमने बना के रेडी किया है वो हम यहाँ इसमें डाल देंगे। अभी हम इसे अच्छे से मिला लेंगे और इसे हम भूनते जाएंगे। अभी आप देख सकते हैं कि एकदम ड्राई है, बिखर रहा है, बट धीरे धीरे जैसे जैसे हम इसकी भुनाई करेंगे ये आपस में बनने लग जाएगा और एक जमने वाली कंसिस्टेंसी में आ जाएगा। फ्लेवर के लिए अभी इसमें हम आधा चम्मच इलायची पाउडर ऐड कर देंगे और इसे डाल के भी हम अच्छे से मिला लेंगे। इसका फ्लेवर और इन्हेंस करने के लिए आप यहाँ आधा कप रोस्टेड पीनट का पाउडर ऐड कर सकते हैं या आप इसमें नारियल का पाउडर बुरादा ऐड कर सकते हैं, या अगर आपको मावे वाला टेक्सचर चाहिए तो आप इसमें आधा कप मिल्क पाउडर भी यहाँ ऐड कर सकते हैं। आप इसे अपनी पसंद से कैसे भी बना सकते हैं, बट इस तरह ये प्लेन भी बहुत टेस्टी लगती है।
तिल के लड्डू और तिलपट्टी बनाते समय हमें चाशनी का बहुत ध्यान रखना पड़ता है। अगर चाशनी थोड़ी भी ज़्यादा कुक हो गई तो हमारे लड्डू हार्ड बनते हैं, जिसे बच्चे तो बिल्कुल भी पसंद नहीं करते हैं। बट इस तरह अगर आप उन्हें ये मिठाई बना के देंगे तो उन्हें ये बहुत पसंद आने वाली है, क्योंकि ये एकदम माउथ मेल्टिंग है। और अभी आप देख सकते हैं कि कैसे हमारा मिक्सचर बनना स्टार्ट हो गया है। पहले कैसे एकदम ड्राई था, मैंने यहाँ कोई प्रोसेस स्किप नहीं की है, सारा प्रोसेस आपको मैंने यहाँ दिखाया है। हम इसे अभी कुछ सेकंड्स के लिए ऐसे ही चलाते हुए और भून लेंगे। अभी ये एकदम परफेक्ट स्टेज पे आ गया है। इससे हम लड्डू, पेड़े या बर्फ़ी जो भी बनाएंगे वो एकदम अच्छे से बंध जाएंगे। तो गैस का फ्लेम अभी हम बंद कर देते हैं और तुरंत ही हम इसे ग्रीस किए हुए टिन में ट्रांसफ़र कर लेंगे। बर्फ़ी आपको कैसी पतली या मोटी चाहिए उस हिसाब से आप इसे जमा सकते हैं। मैं थोड़े मोटे साइज़ की बना रही हूँ, इसलिए मैंने यहाँ आधा पोर्शन ही कवर किया है। अच्छे से ऊपर से हम स्पैचुला से इसे फ्लैट कर देंगे। आप यहाँ इसके ऊपर अपनी पसंद से कोई से भी ड्राई फ्रूट्स लगा सकते हैं। मैंने यहाँ ये पिस्ता लगाया है जिसे मैंने समान दूरी पे लगा दिया है। हल्का प्रेस कर देंगे। आप इसके ऊपर चाहे तो रोस्ट किए हुए तिल भी स्प्रिंकल कर सकते हैं और इसे अब हम जमने के लिए छोड़ देते हैं। बर्फ़ी को मैंने 10 मिनट के लिए फ्रिज में रख दिया था। अभी आप देख सकते हैं ये अच्छे से सेट हो गई है। अगर आप इसे फ्रिज में नहीं रखना चाहते हैं तो ये बाहर भी आधे से एक घंटे के अंदर सेट हो जाएगी। चलिए इसे अब हम कट कर लेते हैं। आप इसे अपनी पसंद से कट कर सकते हैं। तो ये हमारी बर्फ़ी बनके तैयार है। चलिए मैं आपको एक पीस निकाल के दिखा देती हूँ। ये आप देख सकते हैं कितनी यम्मी और टेम्पटिंग लग रही है। और बनाने में भी आपने देखा कितनी आसान थी, एकदम झटपट सी बनने वाली हमारी ये til gud ki barfi बनके तैयार है। इसे मैंने प्लेट में निकाल लिया है। आप देख सकते हैं इसका टेक्सचर एकदम सॉफ्ट लग रहा है। तो इस makar sakranti आप भी इस til gud की रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए। I am sure ये आपको बहुत पसंद आने वाली है, आपके बच्चों को बहुत पसंद आने वाली है। बनाने में एकदम आसान है, खाने में बहुत टेस्टी है, तो आप भी इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नई आसान सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय।